Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हम सभी लोगों ने बचपन के अंदर एक शो तो जरूर देखा होगा जिसका नाम स्कूबी डू था। इसका एक सॉन्ग भी आया करता था, मुझे तो वो अभी तक भी याद है। इसके सारे मेन कैरेक्टर और इनकी स्टोरीज बहुत ही प्यारी हुआ करती थी। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज मैं फिर से आप सभी लोगों को स्कूबी डू के पास ले चलती हूँ। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक छोटे से पपी को देखते हैं। कुछ खाना नहीं मिलने के कारण उसे चोरी करनी पड़ती है और यही चोरी उसकी पकड़ी जाती है। पुलिस से बचने के लिए छोटा सा पपी बीच पे पहुंच जाता है और वहीं पे छुप जाता है। एंट्री यहाँ पे एक शैगी नाम की लड़की की होती है जिसका कोई दोस्त नहीं था, इसी कारण वो भी मिट्टी से ही बात करने लगता है। पीछे छुपा हुआ छोटा सा पपी बाहर आ जाता है और इन दोनों में फ्रेंडशिप हो जाती है। पुलिस वाला इस डॉगी को अपने साथ ले जाता है, इसी कारण शैगी उसे अपना पेट बताता है और उसका नाम स्कूबी रख देता है। शैगी अपने साथ स्कूबी को घर लेके आता है और उसे अपने सबसे फेवरेट कैरेक्टर्स दिखाता है, सुपर हीरो ब्लू फैल्कन और उसी का रोबोटिक डॉग डायनो के बारे में बताता है। शैगी अपने लाइफ में एक बार ब्लू फैल्कन से मिलना चाहता था, इसी के बाद वो इस छोटे से पपी को स्कूबी के नाम का बेल्ट भी दे देता है। स्कूबी ने भी शैगी को कहा कि वो इसे कभी अपने गले से बाहर नहीं निकालेगा। हैलोवीन नाइट पे शैगी और स्कूबी अपने फेवरेट कैरेक्टर की ड्रेसेस पहन के कैंडी कलेक्ट करने जाते हैं, लेकिन वहीं पे कुछ बुली करने वाले बच्चे उनकी कैंडीज को हॉन्टेड हाउस में फेंक देते हैं। यहाँ पे तीन बच्चे इन दोनों की मदद करने आते हैं, फ्रेड, वेल्मा और डेफिनी। ये तीनों बच्चे ब्रेव थे और अंदर चॉकलेट लाने के लिए जाते हैं, लेकिन शैगी को डर लगता है और वो इन्हें अंदर जाने से मना करता है। ये बच्चे अंदर जाने के बाद बिना भूत से डरे हुए बैग वापस लेकर आने वाले थे और तभी वहाँ पे सामने पड़ी अलमारी से कुछ आवाजें आने लगती है। इसी कारण सारे बच्चे डर के इधर उधर भागने लगते हैं। वेल्मा कैसे तैसे करके अलमारी को खोलती है। कपड़ों के पीछे छुपा भूत उनके ऊपर अटैक करने वाला था। ये पांचों मिलके पहले तो अलमारी बंद कर देते हैं। वेल्मा को पता चलता है कि इस भूत को तो रस्सी से बांध रखा है। फ्रेड अपने पास रखी एक कुल्हाड़ी से उस रस्सी को काट देता है। भूत के नीचे गिरते ही सारे बच्चे उसे बांध देते हैं और तब पता चलता है कि ये कोई भूत वूत नहीं था, बल्कि इस घर में रहने वाला कोई चोर था जिसके घर में काफी सारा चोरी का सामान था। पुलिस को बुलाने के बाद ये बच्चे उस चोर को अरेस्ट करवा देते हैं। देखते ही देखते इन्हें आइडिया आने लगता है। ये बच्चे अपना एक डिटेक्टिव ग्रुप स्टार्ट करते हैं जिसका नाम इन्होंने मिस्टर इन रखा था। हम देखते हैं कि इन बच्चों की जर्नी ऐसी ही रही। इन्होंने कई सारे भूत और कई सारे चोरों को पकड़ा। वो अपनी मिस्ट्री मशीन नाम की गाड़ी के अंदर ही ये सारा काम किया करते थे। फ्रेड को लगा था कि अगर उन्हें ज्यादा केसेस सॉल्व करने हैं तो उन्हें पैसों की जरूरत होगी। तब वेल्मा यहाँ पे एक इन्वेस्टर के बारे में बताती है। एक साइमन नाम का इन्वेस्टर यहाँ पे आके बात करने लगता है। फ्रेड, वेल्मा और डेफिनी की काफी सारी तारीफ करके वो शैगी और स्कूबी के लिए कहता है कि ये दोनों ग्रुप के लिए वर्थलेस है, इनकी इस ग्रुप में कोई वैल्यू नहीं है। जब तक ये इस ग्रुप में रहेंगे तब तक मैं इन्वेस्ट नहीं करूंगा। ये दोनों यहाँ से उठ के चले जाते हैं और खुद का ध्यान डिस्ट्रैक्ट करने के लिए गेम्स खेलने लगते हैं। वहाँ के सारे प्रॉप्स खेलते ही खेलते अपने आप रोबोट्स में बदल जाते हैं और शैगी और स्कूबी के पीछे पड़ जाते हैं। स्कूबी और शैगी खुद की जान बचा के एक जगह छुप चुके थे।
दूसरी तरफ वेल्मा को पता चलता है कि जिस क्लब के अंदर शैगी और स्कूबी खेलने के लिए गए हैं वहाँ से पुलिस की रिपोर्ट्स आ रही है। वहाँ पे रोबोट्स ने हमला किया है। ये तीनों उसी टाइम शैगी और स्कूबी को बचाने के लिए निकल पड़ते हैं। शैगी और स्कूबी के पीछे अभी भी रोबोट्स लगे हुए थे। ये दोनों ऐसी जगह पे फंसते हैं जहाँ से दूसरी तरफ ये नहीं जा सकते थे। उसी समय ऊपर से आई हुई लेजर बीम इन दोनों को अपने साथ ले जाती है। उस प्लेन के लोगो, लेजर और सारी चीजों को देख के शैगी को पता चल जाता है कि वो अपने ड्रीम वर्ल्ड के अंदर खड़ा है, कि ये ब्लू फैल्कन का फैल्कन फ्यूरी है। यहाँ पे एक लड़की की एंट्री होती है जिसका नाम डी था और वो इस प्लेन की पायलट है। जो रोबोट शैगी का पीछा कर रहे थे वो एक क्रिमिनल डिक ने भेजे थे, जिसके बाद एंट्री ब्लू फैल्कन और डायनो की होती है। लेकिन बाद में पता चलता है कि ये ब्लू फैल्कन नहीं बल्कि उनका बेटा ब्राइन है। डायनो यहाँ पे शैगी और स्कूबी को बताता है कि डिक असल के अंदर तीन स्कल ढूंढ रहा है जो कि एक मॉन्स्टर डॉग सेलिब्रस की है। इसी की मदद से वो एक मिस्ट्री प्लान पूरा करना चाहता है। तीन में से एक स्कल ऑलरेडी उसे मिल चुकी है और बाकी की दो स्कल मिलना बाकी है। इसी के लिए हमें उसे रोकना पड़ेगा। एकदम से इनका प्लेन हिलने लगता है क्योंकि पीछे से डिक के प्लेन ने इस प्लेन को पकड़ लिया था। डायनो के लेजर बीम ऑन करने के कारण ये प्लेन दूसरे प्लेन से फ्री होके आगे निकल जाता है। ब्राइन शैगी और स्कूबी को अपने साथ रहने के लिए कहता है क्योंकि शायद ये दोनों अभी खतरे में हो सकते हैं। फ्रेड जब क्लब के अंदर आता है और शैगी और स्कूबी के बारे में पूछता है तो क्लब की मैनेजर उन्हें सब कुछ बताती है कि यहाँ पे क्या इंसिडेंट हुआ था और इसी के साथ एक टूटा फूटा रोबोट भी देती है। वेल्मा उस रोबोट पे काम करना शुरू करती है जहाँ उसे एक बाल मिलता है। उसके डीएनए से पता चलता है कि वो बाल किसी डिक का है। वेल्मा को डिक के बारे में पता चलने लगता है कि कैसे वो क्रिमिनल है और उसने कुछ ही दिनों पहले एक बहुत बड़ा स्कल चुराया है और उसने एक डॉग क्लब से डीएनए रिपोर्ट्स भी चुराई है। डिक के बारे में जानने के लिए स्कूबी और शैगी को बचाने के लिए ये तीनों भी निकल पड़ते हैं। गाड़ी के अंदर रखा रोबोट झटका लगने से ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। दूसरी तरफ डिक अपने रोबोट्स के ऊपर गुस्सा होता है कि वो एक काम नहीं कर पाए। जिस रोबोट के ऊपर वो गुस्सा हो रहा था उसका नाम डस्टी था। डिक को गुस्सा आने के कारण वो डस्टी का सिर उसकी बॉडी से अलग करके एक हेयर ड्रायर लगा देता है। डायनो और डी सेकंड स्कल के बारे में पता लगा चुके थे जो कि गोबी डेजर्ट के अंदर था। ब्राइन जो कि असल के अंदर कोई सुपर हीरो नहीं था बल्कि ऊंची ऊंची बातें फेंकता था, वो किसी गलत ट्रैप में फंस जाता है और गोबी डेजर्ट के लिए साफ मना करके एक दूसरी लोकेशन पे चलने के लिए कहता है। डी साफ कह चुकी थी कि रोमानिया के अंदर कोई स्कल नहीं मिलेगा बल्कि ये सिर्फ एक ट्रैप है। ब्राइन जबरदस्ती सबको अपने साथ में रोमानिया ले जाता है। वेल्मा को रिसर्च करने के बाद पता चलता है कि जिस डॉग के डीएनए डेटा डिक ने चुराए हैं वो सारे के सारे स्कूबी से मिलते जुलते हैं और वो सारे उसी के स्पीशीज के हैं। स्कूबी असल के अंदर अलेक्जेंडर द ग्रेट के सबसे खास डॉग पेरिटास का वंशज था। इसका मतलब है कि डिक जो स्कल्स चुरा रहा है उसका स्कूबी से जरूर कोई लेना देना है। ब्राइन जब सभी को लेकर रोमानिया पहुंच जाता है तभी वहाँ पे सबको पता चलता है कि असल के अंदर ये बस एक ट्रैप था, डी ने जैसा कि पहले ही समझाया था। डिक यहाँ पे अपने रोबोट्स के साथ पहुंचता है और ये सारी चीजें देख के ब्राइन डर के मारे भाग जाता है। डायनो और डी अटैक करने लगते हैं। शैगी और स्कूबी भी डरे हुए थे। यहाँ पे डिक आके शैगी के ऊपर अटैक करता है जिसके कारण शैगी बहुत दूर जाके गिरता है, वो भी सीधा ब्राइन के पास। स्कूबी भाग के एक मिरर रूम में पहुंच जाता है। डिक यहाँ पे स्कूबी को डराने लगता है और कहता है कि तुम असल के अंदर एक खजाने की बहुत बड़ी चाबी हो और इसीलिए मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा। लेकिन स्कूबी डिक को यहाँ पे चकमा देके यहाँ से बाहर निकल जाता है। डायनो अपने साथ में स्कूबी को भी ले जाता है और आगे जाके इन्हें ब्राइन और शैगी भी मिल जाते हैं। रोलर कोस्टर पर बैठने के बाद इन्हें पता चलता है कि डिक भी इनके पीछे ही था। यहाँ डिक के पकड़ने से पहले ही डी आके अपने प्लेन में इन चारों को ले जाती है। डी बताती है कि गोबी डेजर्ट के अंदर से डिक ने हमें पागल बना के सेकंड स्कल भी चोरी कर लिया है। डिक के पास में एक रोबोट का कॉल आता है। ये वही टूटा हुआ रोबोट था जो कि अभी फ्रेड, वेल्मा और डेफिनी के पास था। वो रोबोट इन तीनों की लोकेशन डिक को बता देता है। दूसरी तरफ स्कूबी बताता है कि कैसे उसे डिक ने बताया कि कैसे वो एक ट्रेजर की चाबी है और डिक उसे इसी कारण पकड़ना चाहता है। ब्राइन को लगता है कि अब स्कूबी एक इम्पोर्टेंट डॉग है और उसे सिक्योरिटी की जरूरत है, इसी कारण स्कूबी को एक नया सूट दिया जाता है। सूट के कारण स्कूबी का पुराना बेल्ट उतारना पड़ता है। ये देख के शैगी को बहुत बुरा लगता है कि अब स्कूबी बदलने लगा है। शैगी को भी पता चलता है कि ब्राइन भी कुछ खास खुश नहीं है क्योंकि वो अपने फादर के जैसे नहीं बन पाया है और न ही खुद को प्रूफ कर पा रहा है। फ्रेड, वेल्मा और डेफिनी अभी तक भी शैगी और स्कूबी को नहीं ढूंढ पाए थे और उन्हें बहुत मिस करने लगते हैं। तभी उन्हें एक पोस्ट दिखाई देता है सोशल मीडिया पे जिसमें स्कूबी और शैगी ब्राइन के साथ में यानी कि ब्लू फैल्कन के साथ में थे। इसी टाइम पे इन तीनों की गाड़ी को हाईवे पे कोई रोक देता है जो कि कोई लेडी ऑफिसर नहीं बल्कि डिक था और वो इन तीनों को ही अपने साथ अपने प्लेन में ले जाता है। जब ये तीनों बंद होते हैं तो इन्हें एक छोटा सा रोबोट दिखाई देता है, वही डस्टी जो कि काफी परेशान था। डेफिनी जब उसकी मदद करती है तो ये रोबोट भी इनका दरवाजा खोल देता है। इन तीनों को पता चलता है कि डिक ने दो स्कल पहले ही ढूंढ लिए थे और उसकी मदद से तीसरा स्कल भी डिक ने ढूंढ लिया है। इन तीनों को पता चलता है कि मैसिक माउंटेन पे अब डिक जाने वाला है। तभी वेल्मा एक रेडियो से डायरेक्ट कनेक्ट होती है जो कि डायनो से कनेक्ट करके सभी से बात करने लगता है। इसी कारण डी को पता चल जाता है कि अब तीसरा स्कल कहाँ मिलने वाला है। फ्रेड को यहाँ पे दीवार पे लगी सारी चीजें दिखाई देती है जिससे साफ साफ पता चलता है कि डिक को अलेक्जेंडर का ट्रेजर चाहिए, लेकिन उसका दरवाजा या तो अलेक्जेंडर या फिर उसका डॉग पैरिटास खोल सकता था, क्योंकि अब स्कूबी भी पैरिटाइज की ही स्पीशीज का था। इसी कारण उस दरवाजे को खोलने के लिए स्कूबी की जरूरत थी, लेकिन उन्हें दीवार पे एक और दूसरी डॉगी की तस्वीर दिखती है। तभी यहाँ पे डिक पहुंच जाता है जो कि बताने लगता है कि कैसे उसने एक बार अलेक्जेंडर का दरवाजा खोल दिया था। उस पोर्टल के खुलने के बाद उसने अपने डॉग को अंदर भेजा। वो डॉग अंदर जाने के बाद सारा ट्रेजर लेके आने भी वाला था, लेकिन ये दरवाजा दूसरी तरफ से बंद हो गया। वन वे होने के कारण डॉग मडले हमेशा उसी के अंदर ही रह गया। इसी कारण डिक स्कूबी की मदद से अलेक्जेंडर की ट्रेजर के साथ अपने डॉग को भी वापस पाना चाहता है। डिक आगे वेल्मा और डेफिनी को कैद कर देता है और अपने साथ में फ्रेड को ले जाता है। ब्लू फैल्कन को अब जब पता चल गया था कि इन लोगों को मैसिक माउंटेन पे पहुंचना है तो ये सभी वहाँ पे पहुंच जाते हैं। अंदर जाते ही इन्हें सीक्रेट आइलैंड के बारे में पता चलता है। शैगी को पता था कि यहाँ जरूर कोई मुसीबत होगी, इसी कारण शैगी वहीं रुकने के बारे में सोचता है और स्कूबी को भी जाने से मना करता है। लेकिन अब स्कूबी को शैगी से ज्यादा इन लोगों पे बिलीव था, इसी कारण स्कूबी ब्राइन के साथ चला जाता है, जिस बात से भी शैगी को बहुत बुरा लगता है। आगे बढ़ते ही इन्हें एक केव नाम का बौना मिलता है, जो कि असल के अंदर उस स्कल का बॉडीगार्ड था। यहाँ फ्रेड शैगी के पास पहुँच चुका था और स्कूबी के बारे में पूछता है और ये भी कहता है कि डिक जल्दी यहाँ पे पहुँच जाएगा और उससे पहले ही इन लोगों को स्कूबी को बचाना होगा। केवमैन अपने साथ में सभी को लेकर अरीना तक पहुँच चुका था, जहाँ पे स्कल इन लोगों के सामने थी। लेकिन इस बॉडीगार्ड की शर्त थी कि स्कल तो तुम लेके जा सकते हो, लेकिन उससे पहले तुम्हें मुझसे लड़ना होगा। ब्राइन को लगता है कि उसे हराना बहुत मामूली बात है, लेकिन ब्राइन बहुत ही जल्दी जमीन पे गिर जाता है। डायनो और डी भी इसी केवमैन से लड़ने लगते हैं, तब जाके डायनो आखिरी शॉट के अंदर उस केवमैन को गिरा देता है। यहाँ पे फ्रेड और शैगी पहुँच चुके थे। जैसा कि फ्रेड ने शैगी को बोला था कि उसे स्कूबी की मदद करनी है, लेकिन असल के अंदर वो फ्रेड नहीं बल्कि डिक था। डिक अपने साथ में स्कूबी और स्कल दोनों को ले जाता है और फ्रेड वेल्मा और डेफिनी को नीचे फेंक देता है। यहाँ के लोग कैसे तैसे इन तीनों को बचा लेते हैं और वापस से अपने प्लेन की तरफ जाते हैं तो इन्हें दिखाई देता है कि डिक ने इनके प्लेन को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है। यहाँ पे फ्रेड और ब्राइन के बीच झगड़ा हो जाता है, दोनों एक दूसरे के ऊपर गलतियां डालने लगते हैं। शैगी इन्हें चुप करके स्कूबी के बारे में फोकस करने के लिए कहता है। देखिए यहाँ पे स्कूबी और स्कल को लेके एथेंस में बने एक बहुत बड़े खंडर में पहुंच जाता है। देखते ही देखते तीनों स्कल की पावर से वो कैसल अलेक्जेंडर के कैसल में बदल जाता है और इसी समय डिक को पता चलता है कि अभी भी इन सभी लोगों ने हार नहीं मानी है। ये सारे के सारे मिस्ट्री वैन से यहाँ पे पहुंच चुके हैं। ब्लू फैल्कन के इंजन को इन्होंने मिस्ट्री वैन में लगा दिया था, इसी कारण ये वैन उड़ने लगी थी। डिक के रोबोट्स इस वैन को बुरी तरीके से तोड़ देते हैं और उसे गिरा भी देते हैं। डायनो कैसे तैसे करके अपनी फुल पावर लगा के सभी की जान बचा लेता है। मिस्ट्री वैन बुरी तरीके से टूट चुकी थी। ये देख के फ्रेड को बहुत बुरा लगता है। खजाने के दरवाजे को खोलने के लिए डिक को स्कूबी की जरूरत थी। वो दरवाजे पे स्कूबी का हाथ लगा के उस मिस्ट्री ट्रेजर को ओपन कर देता है, लेकिन दरवाजा खुलने के साथ में ही इस ट्रेजर का रक्षक सेलिब्रस बाहर आता है। ये एक तीन सर वाला बहुत बड़ा डॉग था। गाइज अगर अब तक भी आपने इस तीन सर वाले डॉग को नहीं देखा है तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपको हैरी पॉटर का फर्स्ट पार्ट देखना चाहिए, जो कि मेरे ब्रदर Hitesh Nagar ने एक्सप्लेन कर रखी है और वो उस चैनल का फर्स्ट वीडियो है। Back to the story, Cerberus को देख के सभी लोग डर के भागने लग जाते हैं। स्कूबी अपने दोस्तों तक पहुंच चुका था और डिक भी मौका देख के अंदर चला जाता है, जहां पे उसे अपना डॉग मिल जाता है। सभी लोग बाहर सेलिब्रस को रोकने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन सेलिब्रस के बड़े होने के कारण कोई भी उसे नहीं रोक पा रहा था। यहाँ डस्टी की जब मदद डेफिनी ने करी थी तो इसी कारण अब सारे रोबोट्स मिलके इन लोगों की मदद करने लगते हैं। ब्राइन एक बार फिर से छुप के बैठ गया था, लेकिन इस बार डायनो आके ब्राइन को समझाता है कि यही मौका है, तुम खुद को साबित कर सकते हो। वो आज खुद को प्रूव करके ब्लू फैल्कन का बेटा साबित कर सकता है। डिक और मटले तो काफी सारा सोना लेके यहाँ से भागने लगते हैं। इसी के साथ में ब्राइन भी अब खूब सारे कॉन्फिडेंस के साथ बाहर आके फाइट करने लगता है, लेकिन अभी भी कोई फायदा नहीं हो रहा था। तभी वेल्मा को एक क्लू के बारे में याद आता है, जो कि ये लोग डिक के प्लेन से चुरा के लाए थे। फ्रेड पढ़ने पे बताता है कि कैसे इस दरवाजे को बंद करने के लिए स्कूबी को अपने एक दोस्त की मदद चाहिए, क्योंकि वो दरवाजा एक नहीं बल्कि दो लोगों से बंद होगा। सारे लोग सेलिब्रस को वापस से उस दरवाजे में भेजने की कोशिश करते हैं।
ब्राइन सेलिब्रस का ध्यान भटकाता है और उसे दरवाजे तक ले आता है। शैगी और स्कूबी सारे रोबोट्स को बॉलिंग बॉल में बदल देता है और इसी कारण सेलिब्रस को गिराने से सेलिब्रस जाके सीधा दूसरी तरफ गिरता है। तभी ये दरवाजा दूसरी तरफ से बंद कर दिया जाता है, लेकिन तब वेल्मा कहती है कि ये दरवाजा एक तरफ से नहीं बल्कि दूसरी तरफ से भी बंद होगा। इसका मतलब है शैगी और स्कूबी दोनों में से किसी एक को दूसरी तरफ जाना होगा। ये सुन के शैगी कहता है कि ये काम मैं ही करूंगा। शैगी जैसे ही लॉक को छूता है तभी वो अंदर चला जाता है और उसके बाद जब स्कूबी इस दरवाजे को टच करता है तो अलेक्जेंडर का पूरा ट्रेजर यहाँ पे गायब हो जाता है। शैगी इस ग्रुप को छोड़ के चला गया था, इस बात का दुख इन्हें बहुत ज्यादा होता है। लेकिन तभी इनके सामने पेरिटास और अलेक्जेंडर की एक आइडल बन के आते हैं और उस पे लिखा है कि सच्चे दोस्त कभी अलग नहीं हो सकते। स्टैचू के अंदर बना हुआ दरवाजा खुलता है और उसके अंदर शैगी खड़ा था। सेलिब्रस वहाँ से शैगी को बाहर फेंक देता है। एक बार फिर से ये लोग मिल जाते हैं। शैगी एक बार फिर से स्कूबी को अपना ही पुराना बेल्ट पहना देता है। रोबोट्स यहाँ पे डिग और मटले को भी पकड़ के ले आते हैं। हम लोग आगे देखते हैं कि कैसे इन सभी लोगों ने मिलके मिस्ट्री का एक नया ऑफिस खोला है। ब्राइन, डायनो और डीबी यहाँ पे इन लोगों को कांग्रेट्स करने के लिए आते हैं। ब्राइन यहाँ पे इस टीम को एक बहुत ही शानदार मिस्ट्री वैन गिफ्ट करता है। फ्रेड को एक बार वापस से अपनी वैन मिलके बहुत खुशी होती है और आखिर में वापस से इन लोगों के पास में नए केस के लिए कॉल आ जाता है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो गाइस आप सभी लोगों को स्कूबी डू की ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।